अबें यह किदाने जो टाक है क्या पैक्रेवर्टी धंकत के साले जूट बोल बोल के हैसी की तैसी कर दी उन्होंने पाकिस्तान क्रिकेट की इस धकेले भल्ले बादों को तुम लोग अपने सर पे बिढ़ा रहे थे अबें मैं तो गंडा कोद कर दो अब पाकिस्तान को मरवाना नहीं है चार आउट कर दी अब पतने आया क्या होता है मैं पहले भी कहा चुका था कि पाकिस्तान इस हफते पाकिस्तान वापस आजएगी और अगले हफते इंडिया वापस आजएगी कि यह भी बड़ी मार्किट में बात चल रही है कि इंडिया जो है वह आज जान बूच कर हार जाएगा यह जो इंडिया हार चुका है अब यानि इंडिया हार गया का मतलब यह है कि सब्सक्राइब का मतलब यह जान बूच के हार जान जाना बूच कर हा रही है उन्डिया जैदार है वाइंडिया आजिया जी जाथ पास्टान बूच को ब्लेम हॉनब कर लेंगे स्तिका हैं जा हम डीली पंबाल फारु कि लेंग इंडिया जाला रहे भीनfrist साथ हैरत वाली बात नहीं है कि इंडिया के हारने पर दुख हो रहा है इंडिया हार चुका है इस पर पकिस्तान की पाइस्टान हारा है क्या ओपिनियन है जानते हैं पाकिस्तान की पब्लीक से अस्वाज्वाँ अलेकूं मैच देखा आपने जी बिल्कुल सारा मैच देखा आपको सारा मैच देखता रहा जैसे आप एक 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 बाल आपने ऐसे देखी ओ एक ओट हो गया और ये हो गया ये बताएं ये मैच हारा कौन है असल में ये इंडिया नहीं बलके के पाकिस्तान हा रहा है अगर इंडिया जी जाता तो पाकिस्तान की अवाम ने सेलिबरेट करना था हमने सेलिबरेट करना था हर दफा कोई ना कोई बलेम कभी हम कहते हैं नोबाल नहीं थी कभी हम कहते हैं ये हो गया वो गया इस दफा कोई बलेम य कि दो नहीं हम कहते हैं टूल को बेम कर यहां बिल्कुल सही कहते हैं विराथ कोली और हार्टिक पंड्या कभी रन आउट नहीं चूर सकता करीब जांके विक्टों के अगर वो पंड्या रन आउट चोड़ देता है इसका完了 यह जान जान पूच क्यार है रहे एश्विन एश्विन जैसा बोलर एकार में दो चीके खा रहा है इसका मलब यह जान के हा रहे हैं सिरफ एक दिखाया गया है कि यह फाइट करें यह फाइट नहीं करें थे यह भी साउस अफ्रीका के लिए ही खेल रहे थे तो फिर देखा जाए सारा वर्ड का भी फिक्स होता पाकीस्तान पाकिस्तान भी क्वालिफाय कर सकता है अद पाकिस्तान को सिर्फ वही चाइए बाकिस्तान अपने मैंच जीते और देखे बाद यहिए है किला मैं कि आहिरा जाता है तो फिर पाकस्तान जा सकता है या कहलें कि इंडिया का कोई बारिश हो जातीए दो मैचों में देखे किसी भी तरीका देश तो यह बारिश का टॉर्नमेंट यह बारिश का टॉर्नमेंट यह किसी टीम का टॉर्नमेंट नहीं है दस मैच आल्मोस डेड़ों ने वाले हैं बारिश की वरते तो यह बारिश का टॉर्नमेंट है उमीद हम नहीं हारते हैं यही करेंगे बारिश हो जेगी यह भी कह सकते हैं दिने कुछ भी कह सकते हैं लेकिन पाकिस्तान किसी भी सुरह कालिफार कर सकता है। आखरी सांस तक दुआ करेंगे मैं भी चाहूंगा लेकिन जो चीजे नजर आ रही हैं उसके हवाले से हम बाहर हो चुके हैं बहुत शुक्रिया अच्छा लगा आप से के साथ क्यों साही शुबान गया जिसको कहते हैं बंदर के आदम माचिस आई है बस उसको वसीम अक्रम न हैं कि खामिया क्या थी हमारी जिस वजह से हम इतना लोग परफामेंस रही है और क्या मदलब यह हम सेमी फाइनल तक नहीं जा सकते हमारी पाकिस्टान इलावन नहीं यह बाबर की फ्रेंट्स इलावन टीम ती इसमें अपनी मर्जी के लोग दो हैदर अली को इतना चांस द ही इंडिया की कर रहे थे अगर इंडिया हार गया आप आगे क्यों नी इंडिया की दौआ कर ले देखें इंडिया हमारा दुश्मन मुल्क है अम सिरव अपने लिए उसकी दौआ कर रहे थे वह सेलफिश हम भी हैं इस पिछ पे सप्राइजिंगली जो हम बतलब एक्सपर्ट कर रहे थे कि कोड़ा सब इंडिया की तरफ से रंज जादा होंगे क्योंकि बैटिंग बैटिंग बैटर है लेकिन वही देखे 132 का 133 का ही स्वोर हुआ है तो वतलब टोटल ऐसा है कि आप भी हम सब्सक्राइज नहीं किया सकते कि साथ अफ्रिका यह मैच जीए है यह मैच भारत अभी भी जी सकता है क्योंकि इस पिछ तो हमें गोट कर रहा है इतना असार नहीं है पिछ बाउंस इतना जादा है कि बहुत सारे बैट्समेंट आज अगर देखे तो इंडिया के कवस्कर टीन उनके बड़े बैट्समेंट जैसे हर्दे को ही रोहेदी इस सब शॉट्पिछ बाल पे पेस की विल्या से बाउंस की विल्या से ही आउट हुए इस पिछ पेस भी है बाउंस भी है और इंडिया के पाद भी बड़ा नहीं है अच्छा पाद पेस अटाक है तो साथ अफरीका के लिए इतना आसान नहीं होगा यह टापिट चेस करना और एक और चीज़ जो इंपॉर्टेंट है ना साथ अटिका की बैटिंग है जो और उ इस पाद चाहिए जाती है यह जो आज एक रीक सुझा पॉर्ट यादफ के लिए तकी बन चालीज गेंदों पे एक सो साथ एक सो सितर की स्टाइक रेट पे वह उसकी वज़ा से इंडिया जो है आंतर पाचाए बनना शायद इंडिया इतने रंज भी नहीं कर पाता हार गय है कि पाकिस्तान आउट हो गया जी क्या कहना चाहेंगे वजा क्या इसकी और क्या जान बूच के हारें इंडिया तो जान की हारता है इंडिया का बस नहीं चलता जहां पाकिस्तान बाहर हो जाए इसका मदलब यह कि इंडिया को कोई हरा नहीं सकता हो जब हारता जान बूच तो पाकिस्तान के लिए अभी आप यही दौा का रहे थे कि इंडिया मैच जीते हैं अब नेक्स कभी इंडिया का जो मैच होने वाला उसके अंदर क्या कहेंगे के इंडिया हारे या जीते हो नहीं को लिए अच्छा खेलेबाद फिर फेवरेट हैं लेकिन फिर यह बताएं अब फेवरेट टीम कौन से फेवरेट टीम अभी इंडिया है फिलाल चले बहुत शुक्रिया अच्छा लगा आपसे बात